नमस्कार, मैं बनवारी लाल कुशवाहा और आप देख रहे हैं C20 News. देखते हैं आज की कुछ खास खबरें।
श्रीमद् भागवत सुनने का लाभ भी कई जन्मों के पुण्य से प्राप्त होता है। श्रीमद् भागवत कथा मनुष्य को जीवन जीने और मरने की कला सिखाती है। मनुष्य को जीवन परमात्मा ने दिया है, लेकिन जीवन जीने की कला हमें सत्संग से प्राप्त होती है। सत्संग का मनुष्य के जीवन में बड़ा महत्व है। श्रीमद् भागवत कथा में श्री कृष्ण जन्म की कथा का वर्णन किया गया। Agra जिले के भोलेनाथ की डंगरी बटेश्वर धाम में चल रही संगीतमय श्रीमद् भागवत कथा में कथावाचक आचार्य मनोज अवस्थी ने श्री कृष्ण जन्मोत्सव की कथा का वाचन करते हुए कहा कि भगवान भक्तों के बस में हैं। भगवान हमेशा अपने भक्तों का ध्यान रखते हैं। उन्होंने कहा कि जब जब धरती पर पाप अनाचार बढ़ता है, तब तब भगवान श्री हरि धरा पर किसी न किसी रूप में अवतार लेकर भक्तों के संकट को हरते हैं। उन्होंने कहा कि जब कंस के पापों का घड़ा भर गया, तब भगवान श्री कृष्ण ने जन्म लेकर कंस का अंत किया और लोगों को पापी राजा से मुक्ति दिलाई। कथा के दौरान आचार्य श्री ने अनेक भक्तिपूर्ण भजन प्रस्तुत किए। राधा राम भजनों को सुन श्रोता मत मुग्ध हो थिरकने को मजबूर हो गए। इस दौरान आचार्य श्री ने कहा कि आज व्यक्ति मोह माया के चक्कर में फंसकर अनीतिपूर्ण तरीके से पैसा कमाने में जुटा है, जिसका परिणाम अंततः उसे भोगना पड़ता है। मानव की तरह नहीं जी रहा है। श्रीमद् भागवत जीने और मरने की कला सिखाती है। उन्होंने बताया कि कलयुग में दुख के तीन कारण हैं, समय, कर्म और स्वभाव। उन्होंने कहा कि स्वभाव से जो दुखी है वो कभी सुखी नहीं हो सकता। जिस घर में अनीति से धन कमाया जाता है उस परिवार में कभी एकता नहीं रहती, वहाँ हमेशा बैर बना रहता है। इस दौरान परीक्षित निर्मला देवी, यज्ञपति बिंदु भदौरिया एवं ओमवीर भदौरिया के अलावा काफ़ी संख्या में भक्तगण मौजूद थे। तो देखते रहिए हमारे संवाददाता राज यादव की ये खास रिपोर्ट।